नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant का बड़ा ऐलान, जल्द होगी 40 से पचास हजार भर्तियां। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन देवघर के खिजुरिया में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम से यह संदेश दे गई कि जिस जिम्मेदारी से जनता के लिए जनता की सरकार काम कर रही है उसका फलाफल वर्तमान में जितना दिख रहा है उससे कहीं अधिक आने वाले कल में दिखेगा। मुख्यमंत्री ने कहा है कि झारखंड के माथे पर गरीबी मजदूरी का कलंक है, देश का सबसे पिछड़ा राज्य है। चार साल में गरीबों, युवाओं, बेरोजगारों, छात्र छात्राओं के लिए योजनाएं शुरू की गई है, इसका लाभ मिल रहा है और झारखंड 2025 में युवा राज्य बनेगा। आने वाले समय में 40 से पचास हजार नियुक्तियां होगी। इसमें सीडीपीओ, सिपाही और शिक्षकों की बहाली होगी। बेटियां बोझ नहीं होंगी, उनके पढ़ाई की खर्च सरकार उठाएगी। शिक्षा से ही झारखंड की आने वाली पीढ़ी सशक्त होगी और राज्य भी मजबूत और शक्तिशाली होगा। हेमंत सोरेन ने ऐलान किया है कि सरकार प्रखंड मुख्यालय की तरह पंचायत मुख्यालय को सशक्त बना रही है। यह प्रखंड मुख्यालय का अतिरिक्त कार्यालय होगा। बता दें, गांव के लोगों को अब भटकना नहीं पड़ेगा। 255 करोड़ की चौंसठ योजनाओं का शिलान्यास एवं उद्घाटन भी किया गया है। जेएसएससी की एक और परीक्षा में गड़बड़ी, पीजीटी के मैथ के 40 प्रश्न थे गलत, लेकिन 22 में ही किया सुधार। स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा 2023 की जारी फाइनल आंसर शीट पर भी गणित विषय के अभ्यर्थियों ने आपत्ति की है। इसको लेकर शनिवार को गणित विषय के अभ्यर्थियों ने झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के उप परीक्षा नियंत्रक से मिलकर आपत्ति दर्ज कराई। उन्होंने 11 दिसंबर को सबूत के साथ कार्यालय आने की बात कही है। अभ्यर्थियों ने कहा है कि आयोग की ओर से जारी फाइनल आंसर शीट में गणित के सिर्फ 22 प्रश्नों की ही त्रुटि दूर की गई, जबकि 40 प्रश्नों पर आपत्ति की गई थी। लेकिन आयोग ने सिर्फ 22 प्रश्न से जुड़ी त्रुटि दूर की, जिसमें 16 प्रश्न रद्द किए गए और 6 प्रश्नों के विकल्प बदल दिए गए। जब रिस्पॉन्स शीट जारी किया गया तो उसमें अभी भी 18 प्रश्न गलत है। गणित विषय के अभ्यर्थी के मुताबिक रिस्पॉन्स शीट डाउनलोड करने के बाद गलत प्रश्नों की जानकारी मिली। झारखंड राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग का आदेश, बाल श्रम कराने वालों पर करे कार्रवाई। झारखंड राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग के सदस्य उज्जवल तिवारी ने गढ़वा समाहरणालय स्थित सभा कक्ष में संबंधित पदाधिकारियों के साथ एक बैठक की। इसमें श्री तिवारी ने सर्वप्रथम जिला समाज कल्याण पदाधिकारी से जिले में संचालित व निबंधित प्ले स्कूल एवं आंगनबाड़ी केंद्रों तथा जिले के सक्रिय एनजीओ की जानकारी मांगी। इस क्रम में उन्होंने बाल कल्याण एवं बाल संरक्षण संबंधी जिला स्तरीय बैठक लंबे समय से आयोजित नहीं करने पर नाराजगी व्यक्त की है। उन्होंने तीन महीने के अंतराल में नियमित बैठक कराने का निर्देश दिया।
श्री तिवारी ने टीम बनाकर बाल मजदूरों को चिन्हित करने व आरोपियों पर कार्रवाई का निर्देश दिया है। बच्चों के बौद्धिक विकास, स्वास्थ्य, खेल, शिक्षा, पोषण, बाल श्रम, मादक पदार्थों के सेवन व पलायन जैसे विषयों की जांच के लिए स्वास्थ्य विभाग, कल्याण विभाग, शिक्षा विभाग, श्रम विभाग व खनन विभाग के पदाधिकारियों की टीम बनाकर स्कूल, आंगनबाड़ी केंद्र, फैक्ट्री, दुकान, ईट भट्टा व क्रशर पर बच्चों व बाल मजदूरों की जांच का निर्देश दिया है। चौतरफा घिरे सांसद धीरज साहू, कांग्रेस ने भी उठाए सवाल। कांग्रेस के राज्यसभा सांसद धीरज साहू 300 करोड़ कैश बरामदगी मामले में चौतरफा घिरते जा रहे हैं। विपक्ष हमलावर है तो वहीं कांग्रेस ने भी अपने नेता पर सवाल उठाए हैं। कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने कहा कि सांसद धीरज साहू के बिजनेस से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ वही बता सकते हैं और उन्हें यह स्पष्ट करना भी चाहिए कि कैसे आयकर अधिकारियों द्वारा कथित तौर पर उनके ठिकानों से इतनी बड़ी मात्रा में कैश बरामद किया जा रहा है। मौसम साफ होते ही Jharkhand में बढ़ेगी कनकनी। Jharkhand में सोमवार से बादल छट जाएंगे और राज्य में ठंड के साथ कनकनी भी बढ़ेगी। पश्चिमी हवा के रूप में तेजी आएगी। आने वाले तीन दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री की कमी आ सकती है। इस दौरान राज्य में न्यूनतम पारा ग्यारह डिग्री तक जा सकता है। मौसम विभाग के अनुसार रविवार की रात से आसमान आमतौर पर साफ हो जाएगा। इसके बाद पश्चिमी और उत्तर से आने वाली सर्द हवाओं का रुख Jharkhand की ओर होगा और कनकनी बढ़ेगी। वहीं शनिवार को खूंटी सबसे ठंडा रहा। विकसित भारत संकल्प यात्रा संवाद कार्यक्रम में शामिल हुए बाबूलाल मरांडी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को दिल्ली से वर्चुअल माध्यम से विकसित भारत संकल्प यात्रा संवाद कर विभिन्न राज्यों के आम लोगों से बात की। प्रधानमंत्री के संवाद में जम्मू कश्मीर, गुजरात, बिहार सहित कई राज्यों से लोग जुड़े। वहीं रांची के प्रदेश कार्यालय में Jharkhand प्रदेश संगठन मंत्री करमवीर सिंह, भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने अन्य भाजपा नेताओं के साथ बैठक कर प्रधानमंत्री के संबोधन को सुना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने संबोधन के दौरान वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित भारत बनाने के संकल्प और कैसे उसे पूरा किया जा सके इसकी जानकारी दी। उन्होंने बताया कि विकसित भारत के लिए फिट इंडिया, स्वस्थ भारत का होना भी जरूरी है। प्रधानमंत्री ने इसके लिए चार सूत्र बताए जिसे अपनाकर हम तंदुरुस्त रह सकते हैं। उन्होंने कहा कि पर्याप्त मात्रा में पानी पीना, हर दिन योग और व्यायाम, अच्छे पोषण के लिए मोटे अनाज का अधिक से अधिक उपयोग और हर दिन अच्छी नींद जरूरी है। मोदी राज में नहीं बचेंगे एक भी भ्रष्टाचारी, चिराग पासवान। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के अध्यक्ष चिराग पासवान शनिवार को रांची पहुंचे। रांची एयरपोर्ट पर कार्यकर्ताओं ने चिराग पासवान का भव्य स्वागत किया। पासवान पार्टी के कार्यक्रम को लेकर के रांची आए हुए हैं और पार्टी को मजबूत करने के लिए कार्यकर्ताओं के साथ बैठक भी करेंगे। बता दें, रांची एयरपोर्ट पर मीडिया से बात करते हुए लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के अध्यक्ष चिराग पासवान ने कहा है कि इस विषय की समीक्षा की जाएगी कि पार्टी को Jharkhand में मजबूत करने के लिए और क्या क्या करना है। चिराग पासवान ने कहा है कि हम Jharkhand विधानसभा चुनाव में मैदान में उतरेंगे और हमारी तैयारी Jharkhand विधानसभा चुनाव लड़ने की है। पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ समीक्षा करके आगे की रणनीति को तैयार किया जाएगा। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में भाजपा की प्रचंड जीत पर चिराग पासवान ने कहा है कि भाजपा पर लोगों को भरोसा है। तीन राज्यों में हुई जीत यह बताता है कि नरेंद्र मोदी के काम पर लोगों को विश्वास है। Jharkhand के हज यात्रियों को इस बार भी रांची से उड़ान की नहीं मिलेगी सुविधा। Jharkhand के हज यात्रियों का लगातार तीसरे साल इम्बार्केशन पॉइंट रांची से हटाकर कोलकाता कर दिया गया है। इससे यहां के हज यात्रियों को काफ़ी परेशानी होगी। मालूम हो कि कोरोना के पहले हज यात्रियों का विमान रांची से ही सीधे जेद्दा के लिए उड़ता था, जिससे उन्हें काफ़ी सुविधाएं मिलती थी। कोरोना की समाप्ति के बाद पहली बार देश में सीमित संख्या में इम्बार्केशन पॉइंट बनाए गए थे, जिसमें रांची का नाम हटा दिया गया था। वहीं 2023 में भी इम्बार्केशन पॉइंट हटाकर कोलकाता कर दिया गया था। काफ़ी पत्राचार के बावजूद इम्बार्केशन पॉइंट को रांची में बहाल नहीं किया जा सका। इसके बाद राज्य सरकार ने अपने खर्च पर हज यात्रियों व उनके परिजनों को कोलकाता भेजा था। इस मामले में राज्य हज कमेटी व कल्याण मंत्री की ओर से भी पत्र लिखा गया है। पूर्वी सिंहभूम में वायरल फीवर से स्कूल में बेहोश हुआ छात्र। डुमरिया प्रखंड की खैरबनी पंचायत स्थित लाखाईडीह गांव के नेताजी सुभाष चंद्र बोस आवासीय विद्यालय में शनिवार को 14 वर्षीय छात्र सोकेन मुर्मू की तबीयत बिगड़ गई। शिक्षकों ने उसे डुमरिया सीएचसी में भर्ती कराया। डॉक्टर सुषमा हंसदा ने बताया है कि छात्र वायरल फीवर से ग्रसित है, इलाज के बाद स्थिति सामान्य है। प्राचार्य सामंत साव ने बताया कि बच्चा बेहोश होकर गिर गया था। एम्बुलेंस के लिए 108 पर फोन करने से उड़ीसा में लग रहा था। लखाईडीह में कनेक्टिविटी की समस्या है। हमने सीएचसी के प्रभारी को फोन किया। प्रभारी ने 108 एम्बुलेंस को लखाईडीह भेजा। बच्चे के परिजनों को जानकारी दी गई। वह चटानी पानी गांव के मिर्जा मुर्मू का पुत्र है। बच्चे के परिजन सीएचसी डुमरिया पहुंचे हैं। सिमडेगा के बानो में जंगली हाथी ने दो महिला को कुचलकर मार डाला। सिमडेगा जिले के बानो थाना क्षेत्र के डुमरिया पंचायत के एकोद्दा गांव के जंगल में जंगली हाथी ने दो महिलाओं को कुचलकर मार डाला। मृतक महिलाओं में से कुसुम टोली निवासी कमलावती देवी सैंतालीस वर्षीय व बिढौली निवासी मरियम मुड़ाइन पचपन वर्षीय शामिल हैं। दोनों महिला अलग अलग रास्ते से अपने घर जा रही थी। शुक्रवार शाम लगभग सात बजे की है। दोनों महिला हाटिग होड़े बाजार से देर शाम जंगल के रास्ते अपने घर जा रहे थे। इसी क्रम में एक जंगली हाथी से सामना हो गया। धन्यवाद।